Hello student, good morning. तो स्टूडेंट आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं class 11 का sets. स्टूडेंट्स class 11 का sets का मतलब चार पाँच नंबर का ये क्वेश्चन आता है, पाँच नंबर का सिलेबस है। चार से पाँच क्लास में ये पूरा आपका sets कंप्लीट हो जाएगा। Relation & Function जो चैप्टर है उसी में से sets जो चैप्टर है उसको कंप्लीट कर लेंगे और फिर आगे इसी तरह हम लोग रेगुलर वीडियो देखेंगे। स्टूडेंट्स आपको बस वीडियो को अच्छे से देखना है, बिना स्किप किए सही से पूरा वीडियो देखिएगा, आपको कहीं भी sets में प्रॉब्लम नहीं होगा। और बहुत इजी है, बनाने में भी आपको मज़ा आएगा, पढ़ने में बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा। और स्टूडेंट्स एकदम अच्छा मार्क्स आता है cbse जैक बिहार बोर्ड में पाँच से छः सात नंबर तक भी, आठ नंबर तक का भी क्वेश्चन इससे पूछता है। तो एकदम वीडियो को ध्यान से देखिए और वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए स्टूडेंट्स आज हम लोग sets को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि sets आखिर होता क्या है। मेरा वही पढ़ाने का अंदाज, पहले कंसेप्ट क्लियर कराएंगे और फिर क्वेश्चन पे चलेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि sets क्या है, ठीक है। ये लिख के बताते हैं स्टूडेंट्स ताकि आप लोग को कहीं भी कोई चीज़ में प्रॉब्लम ना हो। चलिए जैसे कि हम लोग डेफिनेशन सबसे पहले sets का समझ लेते हैं कि आखिर क्या है। What is sets, ठीक है स्टूडेंट। सबसे मेन है यही, आप जैसे ही इसका डेफिनेशन समझ जाइएगा अपने आप अभी आपसे सारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। देखिए जैसे कि स्टूडेंट्स व्हाट इज sets, क्या तो sets क्या है? Set is well defined collection, well defined collection of object, of object. यानी कि स्टूडेंट सेट हम लोग को यहाँ तक में ये समझ में आया कि व्हाट इज सेट, तो set is well defined collection of object, ठीक है स्टूडेंट्स। यदि आप वेल डिफाइंड कलेक्शन समझ जाइएगा तो आपको सेट का जो है ये आंसर, मतलब सेट का जो डेफिनेशन है वो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। इसमें सबसे मेन यही बात है और यही इसका जड़ है। आप जैसे ही ये वेल डिफाइंड कलेक्शन को समझ जाइएगा आगे आपको सारा चीज़ समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए स्टूडेंट ये वेल डिफाइंड कलेक्शन को सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि आखिर ये होता क्या है, ठीक है। वेल डिफाइंड कलेक्शन, ये वेल डिफाइंड कलेक्शन को एकदम ध्यान से समझिए स्टूडेंट्स। ये वेल डिफाइंड कलेक्शन का मतलब ये होता है कि पर्सन टू पर्सन आपका कलेक्शन क्या हो, चेंज नहीं होना चाहिए, ठीक है। मतलब जो बात हम बोले वही बात कोई और बोलेगा तो आपका सेट होगा। अभी एग्जांपल लेकर के समझाएंगे तो आपको और क्लियरली समझ में आएगा। इसका मतलब ये होता है student collection should not change person to person, ठीक है। चलिए collection should not change Should not change person to person, person to person. इसका मतलब थोड़ा सा समझ लीजिए स्टूडेंट्स कि क्या है। देखिए मतलब कि जब हम मान लीजिए कोई एक क्वेश्चन बोले, ठीक है, एकदम मोटे तौर पर समझ लीजिए, जब हम कोई एक क्वेश्चन बोले उस क्वेश्चन का आंसर यदि सबका सेम हो रहा है तब वो आपका सेट होगा, ठीक है। तब वो क्या हुआ, देखिए should not change person to person, मतलब जो आंसर, जो क्वेश्चन हम बोले उस क्वेश्चन का आंसर यदि दो चार बच्चों का क्या मतलब सब बच्चों का सेम आ गया तो वो आपका सेट होगा। लेकिन वही क्वेश्चन का आंसर यदि सब आदमी मतलब सब बच्चों का क्या है अलग अलग आंसर आ रहा है, अब मेरे द्वारा जो पूछा गया क्वेश्चन है वो क्वेश्चन का आंसर सब बच्चों का राइट है, लेकिन सबका आंसर बोलने का तरीका अलग अलग है, तो आपका क्या हुआ, पर्सन टू पर्सन चेंज हो गया। जैसे कि आप इसमें एक एग्जांपल देख लीजिए, आपको और क्लियर होगा, ठीक है। देखिए मान लीजिए हम बोले फाइव एक्ट्रेस ऑफ बॉलीवुड, ठीक है, इसको सही से समझिए स्टूडेंट्स, फाइव एक्ट्रेस ऑफ बॉलीवुड, ये एग्जाम्पल आपको पूरा क्लियर करा देगा, ठीक है। देखिए स्टूडेंट फाइव एक्ट्रेस ऑफ बॉलीवुड, जैसे ही हम ये क्वेश्चन दिए तो इसमें दो दो बच्चे को उठा दिए, ठीक। मान लीजिए एक यहाँ पे कोई सोनू नाम का लड़का है और यहाँ पे एक संतोष नाम का लड़का है, ठीक है। ये दोनों को हम बोले कि आप लोग अपने अपने जगह पे खड़े हो जाइए और बताइए तो फाइव बॉलीवुड ऑफ एक्ट्रेस। तो सबसे पहले आप सोनू का सुन लीजिए, ठीक है। मान लीजिए सोनू को पसंद आ गया जो एक्ट्रेस, तो वो नाम बता दिया। हम सबका शॉर्ट फॉर्म में लिख देंगे, जैसे मान लीजिए सोनाक्षी सिन्हा है, आपका कृति सेनन है, माधुरी दीक्षित है, और इसी में एक और ले लेते हैं कोई, आलिया भट्ट ले लेते हैं, और फिर दीपिका पादुकोण, ठीक है। मतलब ये सोनू नाम का जो लड़का था बोला कि sir five actress of Bollywood, ये नाम बता दिए, ठीक है। इसी में कोई एक संतोष नाम का लड़का है, वो संतोष से पूछे जी आप बताइए तो, तो संतोष बताने का स्टार्ट किया कि सर हेमा मालिनी, माधुरी दीक्षित, कृति सेनन, और भी कुछ बता दिया, कैटरीना कैफ मान लीजिए, या फिर करीना कपूर और एक कैटरीना कैफ, ठीक है। ये इतना सारा वो एक्ट्रेस का नाम बताइए बता दिया, ठीक है। तो आप देखिए स्टूडेंट्स, ये सोनू नाम का जो लड़का है और जो संतोष नाम का लड़का है, ठीक है, दोनों का आंसर राइट है, ये फाइव एक्ट्रेस ऑफ बॉलीवुड ही बताया, ठीक है। लेकिन जो बात सोनू बोला है वो बात संतोष नहीं बोला। सोनू के अनुसार देखिए ये ये बोला है, ठीक है, ये सब एक्ट्रेस का नाम बताया, लेकिन संतोष कुछ अलग बताया, यानी कि यहाँ पे पर्सन टू पर्सन क्या हुआ, चेंज हो गया। जो ये पर्सन बोला वो ये पर्सन बात नहीं बोला है, ठीक है, यहाँ पे पर्सन टू पर्सन चेंज हो गया। जब पर्सन टू पर्सन चेंज हो जाए तो इट्स नॉट ए सेट, ये क्या सेट नहीं है, ठीक है, यानी कि ये हम लोग का क्या होगा, सेट नहीं होगा, इट्स not a set, ये हम लोग का क्या होगा तो सेट नहीं होगा। तब स्टूडेंट्स आखिर जानेंगे आखिर सेट होगा क्या, ठीक। इसी में एक और एग्जांपल हम आप लोग को समझाते हैं। जैसे कि स्टूडेंट्स इसमें सेकेंड नंबर एग्जांपल हम ले लेते हैं, फाइव फ्रूट्स नेम, ठीक है, या फिर थ्री फ्रूट्स नेम। चलिए थ्री फ्रूट्स नेम हम बताने को बोल दिए, ठीक है। हमको मन किया बोले जी तीन ठो फल का नाम बताइए। आप स्टूडेंट सबसे पहले एग्जाम्पल समझिए, फिर हम लोग एक्सरसाइज पे आएंगे, और आप जैसे ही एग्जाम्पल समझिएगा तो पूरा एक्सरसाइज आपसे खुद व खुद सॉल्व होगा। देखिए जैसे हम थ्री फ्रूट्स नेम बोल दिए और इसमें फ्रूट्स का नाम भी आप लोग बताएं, ठीक है। मानिए यहाँ पे कोई वाल्मीकि नाम का एक कोई बच्चा है, ठीक है, वो खड़ा हो गया, उसी से पूछे, वो वाल्मीकि नाम का अनुसार जो बच्चा है उसके अनुसार फल का नाम देखेंगे। और इधर मान लीजिए कोई एक विशाल नाम का लड़का है, ठीक है, ये विशाल, बोले आप लोग ये दोनों मतलब अपने जगह पे स्टैंड हो जाइए, खड़े हो जाइए और आप लोग बताइए तो थ्री फ्रूट्स नेम। तो ये वाल्मीकि नाम का जो लड़का था वो बताया कि सर एप्पल है, एप्पल है, ऑरेंज है और आपका एक पपाया है, ठीक है। उसके बाद ये जो विशाल नाम का लड़का था तो वो विशाल नाम का लड़का क्या बताया कि सर ग्रेप्स है, उसके बाद गुआवा है जो अमरूद होता है, और एक बनाना बता दिया, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे भी दोनों का आंसर राइट है। ये थ्री फ्रूट्स नेम इसके अनुसार वाल्मीकि के अनुसार इसको ये फल का नाम था पता था, उसको ये सब फल अच्छा लग रहा था तो ये फल का ये नाम बता दिए, ठीक है। इसी में ये जो विशाल नाम का स्टूडेंट्स था उसको ये सब सारा चीज़ फ्रूट्स का नाम याद था, उसको ये सब फ्रूट्स अच्छा लगा तो ये फ्रूट्स का नाम बता दिया। देखिए स्टूडेंट्स जो क्वेश्चन था थ्री फ्रूट्स नेम, दोनों के दोनों का आंसर इस क्वेश्चन के अनुसार राइट है, है कि नहीं। लेकिन आप देखिए यहाँ पे पर्सन टू पर्सन बात चेंज हो गया, ठीक है। जो ये पर्सन बताया वो ये पर्सन नहीं बताया। जब पर्सन टू पर्सन चेंज हो जाए तो वो सेट नहीं होगा। हम यहाँ पे क्या बोले थे, collection should not change person to person, लेकिन यहाँ पे कलेक्शन क्या हुआ, चेंज हो गया। इसका वाल्मीकि का कलेक्शन क्या था तो एप्पल ऑरेंज पपाया था, और ये जो विशाल का क्या क्या था कलेक्शन तो ग्रेप्स गुआवा और बनाना था। तो यहाँ पे कलेक्शन चेंज हुआ कि नहीं, मतलब कि स्टूडेंट्स ये भी आपका सेट नहीं है। सेट आपका वो होगा जब ये दोनों का बात सेम हो जाए तब वो आपका सेट कहलाएगा, ठीक है। ये अभी भी आपका सेट को फॉलो नहीं कर पा रहा है। दोनों का दोनों पर्सन जो है यदि ये पर्सन का बात एक ही निकल जाए तो ही वो आपका सेट्स होगा, ठीक है। तो हम लोग इसको अभी क्या समझेंगे, it's not a set, it's not a set. Students कुछ कुछ यहाँ तक आप लोग को समझ में आया कि सेट आखिर क्या होता है और क्या नहीं होता, अब क्या होता है उस पर भी चलेंगे, ठीक है। अब तक में हम लोग देख लिए स्टूडेंट्स कि सेट क्या नहीं होता, ये सब जब मतलब पर्सन टू पर्सन बात चेंज हो जाए तो आपका सेट नहीं होगा, ठीक है। अब हम लोग समझते हैं कि आखिर सेट क्या हो सकता है। तो मान लीजिए स्टूडेंट्स इसी में एक क्वेश्चन बोल दिए, एक क्वेश्चन हम ले लिए फिर से, ठीक है। और अब मेरा क्वेश्चन ये रहेगा कि आपको ऑड नंबर बताना है जो कि टेन से स्मॉलर देना है, यानी कि दस से छोटा है, ठीक है। यहाँ पे हम लिखे ऑड Natural number, natural number less than 10, ठीक है। मतलब कि 10 ठो आप नेचुरल नम-, ऑड नंबर बताइए, मतलब ऐसा ऑड नंबर बताइए जो कि 10 से कम है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पे काउंटिंग कर लिए, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10, ठीक है। 1 2 3 4 5 6 से लेकर के 10 तक ले लिए। अब स्टूडेंट्स हम लोग को देखना है, क्योंकि 10 से कम बोला है तो 10 से कम बोला तो 10 तक लिए, अब इससे जो कम होगा उसको लेना है क्या, तो ऑड नंबर। आप लोग को पता है स्टूडेंट्स ऑड नंबर क्या होता है। तो चलिए फिर से हम दो लड़का को खड़ा कर दिए, ठीक है स्टूडेंट्स, दो बच्चे खड़े हुए और दोनों का चलिए नाम फिर से एक एक करके बताते हैं तो आप लोग को और सही से समझ में आ जाए, ठीक है। इस बार मान लीजिए ये संतोष नाम का यहाँ पे कोई लड़का खड़ा हो गया, ठीक है, और यहाँ पे सौरभ नाम का भी कोई लड़का खड़ा हो गया। बोले आप लोग दोनों खड़ा हो जाइए जी और आप लोग को बताना है, ठीक है। ये संतोष नाम का कोई स्टूडेंट है वो खड़ा हुआ और फिर सौरभ नाम का भी कोई स्टूडेंट है स्टूडेंट वो खड़ा हो गया। और शायद मुस्कुराते होंगे मेरा वीडियो देख करके, क्योंकि ये मेरे स्टूडेंट ही हैं जो देवघर में पढ़ते हैं। चलिए कोई बात नहीं है, आप ही लोग का मन में नाम याद आ रहा था तो आप ही लोग का एग्जाम्पल में भी ले लिए, ठीक है। तो देखिए ये संतोष और सौरभ दोनों खड़े हो गए और संतोष के अनुसार देखिए ऑड नंबर क्या क्या है संतोष के अनुसार, तो ऑड नंबर 1 है, 3 है, 5 है, 7 है और 9 है। संतोष बोला कि सर एक से मतलब 10 से कम यदि आप ऑड नंबर बोल रहे हैं तो 1 3 मतलब 1 3 5 7 9 होगा, ठीक है। चलिए यहाँ लिख दिए, 1 होगा सर, 3 होगा, 5 होगा, 7 होगा और क्या होगा, एक 9 हो जाएगा। हम बोले सौरभ आप बताइए क्या ये बात odd natural number less than 10 यानी कि 10 से कम नेचुरल नंबर आपको बताना है क्या, तो ऑड में मतलब 10 से कम होना चाहिए, वो ऑड नंबर होना चाहिए, तो आप बताइए क्या क्या होगा। तो सौरभ के अनुसार भी 1 3 5 7 और 9 हुआ। तो स्टूडेंट्स देखिए इसके अलावा और भी कुछ होगा क्या, कुछ नहीं होगा क्योंकि यही है इसमें ऑड नंबर। तो आप देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे जो ये संतोष और सौरभ का आंसर था वो सेम हो गया, हुआ कि नहीं, यानी कि पर्सन टू पर्सन आपका कलेक्शन चेंज नहीं हुआ है, आपका सेम रह गया। जो यहाँ पे है वही कलेक्शन आपका इसके अनुसार भी हुआ, जो संतोष के अनुसार कलेक्शन था वही कलेक्शन आपका सौरभ के अनुसार भी हो गया। यहाँ पे क्या हुआ, पर्सन टू पर्सन चेंज नहीं हुआ, नहीं ना हुआ, तो यही आपका क्या होगा, सेट होगा। यानी कि इसमें हम लोग क्या लिखेंगे स्टूडेंट, इट्स अ सेट, ये आपका क्या तो सेट है। तो आप समझ में आया स्टूडेंट कि सेट क्या होता है, इट्स अ सेट। एक बार यहाँ से आप फिर से समझिए कि सेट जो हुआ वो क्या हुआ था, आखिर सेट कैसे हुआ। तो ये आपका देखिए यहाँ पे जो पर्सन बताया था और ये पर्सन दोनों का बात सेम हो रहा था, दोनों का कलेक्शन सेम था, कलेक्शन में कोई चीज़ का कमी नहीं हुआ, दोनों का कलेक्शन में कोई अंतर नहीं था, person to person collection change नहीं हुआ है, इसलिए आपका क्या हो गया तो It's a set, यानी कि आपका सेट है, ठीक है। अब यहीं पे एग्जांपल देखिए स्टूडेंट्स, जो ये सब हम क्वेश्चन लिए थे इसमें पर्सन टू पर्सन सेम बात नहीं हो रहा था, कलेक्शन चेंज हो गया था। यहाँ पे जो कलेक्शन था वो कलेक्शन यहाँ पे नहीं था, यहाँ पे जो कलेक्शन था वो कलेक्शन यहाँ पे नहीं था। तो आपका क्या होता, person to person collection change हुआ था, चेंज नहीं होना चाहिए, ठीक है। सेट में यदि आपका चेंज हो गया, देखिए क्या लिखे थे कि वो वेल डिफाइंड होना चाहिए। वेल डिफाइंड का मतलब collection should not change person to person, यानी कि पर्सन, एक पर्सन जो बोला वही बात दूसरा पर्सन के अनुसार रॉन्ग नहीं होना चाहिए, ठीक है, मतलब चेंज नहीं होना चाहिए। लेकिन इधर देखिए आप हर जगह क्या हो गया, चेंज हो गया, इसलिए ये सब सेट नहीं था। और यहाँ पे आप देखिए चेंज नहीं हुआ, जो ये पर्सन बताया वही बात ये पर्सन भी बताया, दोनों का कलेक्शन सेम है, इसलिए सेट है। स्टैंड अप सेट समझ में आया कि कैसे सेट होता है। चलिए इसी में और एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, ठीक है। जैसे कि स्टूडेंट्स मेरा क्वेश्चन रहेगा कि वॉयल्स नंबर अल्फ़ाबेट का बताना है, vowels in alphabet, vowels letter in alphabet, ठीक है। जैसे हम ये क्वेश्चन लिखें vowels letter in alphabet, alphabet, तो बताइए स्टूडेंट्स वॉयल्स लेटर्स क्या क्या है, ठीक है। सबके अनुसार वॉयल्स ए ई आई ओ और यू होगा, होगा ना स्टूडेंट्स, क्या क्या होगा, तो ए ई आई ओ यू होगा। मान लीजिए फिर से दो लड़का को खड़ा किए, ठीक है, एक इनामुअल लड़का, इनामुअल कोई लड़का का नाम है वो खड़ा हो गया, ठीक है, इनामुअल नाम का कोई लड़का वो खड़ा हुआ, और एक कौशल नाम का कोई लड़का है वो भी खड़ा हो गया, ठीक है। हम दोनों को खड़ा किए और बोले कि जी आप लोग बताइएगा कि आखिर ये वॉयल्स लेटर क्या क्या है, ठीक है, इंग्लिश अल्फ़ाबेट में ये वॉयल्स में क्या क्या आएगा, ठीक है। तो आप देखिए स्टूडेंट, जो इनामुअल नाम का लड़का था वो बताया कि सर वॉयल्स में ए आएगा, ई आएगा, आई भी आएगा, ओ आएगा और यू आएगा, ठीक है। इसी में फिर हम पूछे कि कौशल आप बताइए कि आखिर वॉयल्स लेटर क्या क्या है, तो कौशल भी बताया कि सर ए होगा, ई होगा, आई होगा, ओ होगा और यू होगा। अब जितना भी स्टूडेंट्स जो पढ़ने लिखने वाले हैं उन्हीं को पता होगा वॉयल्स क्या होता है। आप किसी से भी पूछ लीजिए कि वॉयल्स क्या क्या होगा तो आपको ए ई आई ओ यू के अलावा छठा कुछ नहीं बताएगा, ठीक है, यही छः बताएगा, ए ई आई ओ और यू, छठा सातवां कुछ नहीं होता। आप किसी से भी पूछ लीजिए, सिर्फ यही दो लड़का से नहीं, आप अपने गांव मोहल्ले में किसी से भी जाके पूछिए कि आखिर वॉयल लेटर्स क्या क्या है, तो आपको यही बताएगा ए ई आई ओ यू। तो आप समझिए कि जो बात आप बोलना चाह रहे हैं वही बात सेम अगला बोल रहा है, वही बात अगला बोल रहा है, वही बात अगला बोल रहा है, यानी कि पर्सन टू पर्सन फिर से आपका कलेक्शन चेंज नहीं हुआ। जब पर्सन टू पर्सन आपका कलेक्शन चेंज ना हो तो आपका क्या हो जाएगा, वॉयल्स होगा।
मतलब क्या हो जाएगा तो सेट्स होगा, वॉयल्स नहीं, क्या होगा वो सेट्स होगा। तो स्टूडेंट समझ में आया कि सेट्स क्या होगा? फिर से एक बार इसे रिपीट करते हैं। देखिए जब कलेक्शन आपका पर्सन टू पर्सन चेंज ना हो, जो बात आप बोल रहे हैं वही बात कोई और बोल रहा है, वही बात कोई और बोल रहा है, कोई और बोल रहा है, तो आपका क्या हुआ, पर्सन टू पर्सन चेंज नहीं हुआ। और जब पर्सन टू पर्सन आपका कलेक्शन चेंज ना हो, कलेक्शन इसी को बोलते हैं, ठीक है, ये जो आंसर है ना आंसर, उसी को कलेक्शन बोलते हैं। जब आपका कलेक्शन चेंज ना हो तो वो आपका क्या हो जाएगा, वो आपका सेट होगा, इट्स अ सेट उसको लिख देंगे, ठीक है। इसको क्या लिखेंगे, इट्स अ सेट, यानी कि ये जो आपका था वो किस में था, तो सेट में था। तो स्टूडेंट आप लोग को आप समझ में आया कि आखिर कौन सा चीज़ सेट में होता है और कौन सा चीज़ सेट में नहीं होता, हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा स्टूडेंट। इसी को और आगे भी बताएंगे। सबसे पहले काम कीजिए, यहाँ तक आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम लोग देखेंगे कि आखिर सेट को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, ठीक है, how to represent a set. यानी कि स्टूडेंट्स अब तक में हम लोग ये समझे कि सेट क्या होता है और क्या नहीं होता है, ठीक है स्टूडेंट्स। अब हम लोग जानेंगे कि आखिर सेट को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। देखिए हेडिंग बना लेते हैं students, how to represent, how to represent a set, ठीक है, यानी कि हम लोग सेट को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं उस चीज़ को देखेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स सेट को हम लोग दो तरीकों से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। अब वो दो तरीका क्या क्या रिप्रेजेंट करने का, सबसे पहले वो समझिए। आपका फर्स्ट नंबर तरीका है सेट टेब्यूलर, सेट बिल्डर, ठीक है, सेट बिल्डर फॉर्म। आप दो तरीकों से इसको मतलब रिप्रेजेंट कर सकते हैं कोई भी सेट को। एक सेट बिल्डर फॉर्म है और आपका सेकेंड नंबर में जो आता है वो आपका रोस्टर फॉर्म बोलिए, रोस्टर और टेब्यूलर फॉर्म, ठीक है, टेब्यूलर फॉर्म। यानी कि स्टूडेंट सेट को हम लोग दो तरीका से दिखा सकते हैं, एक आपका सेट बिल्डर फॉर्म है, एक रोस्टर या फिर टेब्यूलर फॉर्म जो बोलिए, ठीक है, ये दोनों फॉर्म। तो देखिए स्टूडेंट आखिर ये सेट बिल्डर फॉर्म और ये रोस्टर फॉर्म होता है क्या, सबसे पहले उस चीज़ को हम लोग समझ लेते हैं, ठीक है। जैसे कि स्टूडेंट्स अभी मैं एक पीछे एग्जाम्पल लिए थे आप लोग का, वो एग्जाम्पल क्या था स्टूडेंट्स, तो आप लोग का एग्जाम्पल ये था कि आप लोग को बताना ऑड नंबर, ठीक है, ऑड नंबर बताना है, ऑड नेचुरल नंबर जो कि लेस देन किससे था, तो टेन से, ठीक है, odd natural number less than ten, less than ten, ये आप लोग का क्वेश्चन था, ठीक है स्टूडेंट। पीछे अभी इस एग्जाम्पल को हम लिए थे। अब इसी में समझेंगे स्टूडेंट्स कि आखिर ये सेट बिल्डर फॉर्म और रोस्टर फॉर्म क्या होता है, ठीक है। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स आप लोग को ये समझना है कि सेट को लिखते हैं कैसे, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट ये ऑड नेचुरल नंबर, ठीक है, ऑड नेचुरल नंबर आप लोग का क्या था, वन था, थ्री था, फाइव था, सेवन था और नाइन था, था कि नहीं। अब बोलिए कि सर आप ये क्या किए स्टूडेंट, ये ऑड नेचुरल नंबर जो लिखे हैं लेस देन टेन, ये इसका सेट है, ठीक है स्टूडेंट। सेट फॉर्म में हम लोग इसी तरह लिखते हैं। देखिए स्टूडेंट सेट में आखिर लिखने का क्या तरीका, आपको सबसे पहले ये बात समझ लेना है, ठीक है।
आप कोई एक सेट लिखे, मान लीजिए कोई बच्चा का जन्म होता है तो हम लोग उसका नाम रखते हैं कि नहीं, उसी तरह स्टूडेंट जब कोई भी आप सेट लिखिएगा तो उसका आपको नाम लिखना आता है, ठीक है। वो नाम लिखना आपका ये आता है, ठीक है, ये ए बराबर, यानी कि इस ये जो सेट बना है इस सेट को हम ए के नाम से जाने, ठीक है स्टूडेंट, इसलिए इसको ए बराबर ये लिख दें, ठीक है। जब भी कभी आपको सेट को लिखना है स्टूडेंट, आप करली ब्रैकेट बनाइए और करली ब्रैकेट के अंदर आपको सेट को लिखना है, ठीक। हम लोग का सेट क्या था, 1 3 5 7 9 था, था ना सेट, तो इसको हम लोग करली ब्रैकेट के अंदर लिख दिए, यानी कि जो भी आपका सेट हो उसको आप करली ब्रैकेट के अंदर में लिखिए और उस सेट का कुछ ना कुछ आपको नाम देना है, तो उस सेट का नाम ए बराबर दे दिए, उसको ए से डिनोट कर दिए, ठीक है, ए सेट के नाम से इसको जाने तो ए बराबर ये लिख दिए। स्टूडेंट्स अब समझ में आया कि सेट के फॉर्म में हम लोग कैसे लिखते हैं। एक बार फिर से रिपीट, जब भी कभी आपको सेट के फॉर्म में किसी चीज़ को लिखना हो तो आप उस सेट का सबसे पहले कुछ ना कुछ नाम दीजिएगा, तो उसको उस सेट का नाम हम लोग ए मान लीजिए, आपको बी मन करे, सी मन करे, आपको जो मन करे आप वो नाम रख सकते हैं। स्टूडेंट्स हमको ए मन किया, हम ए रख दिए, ठीक है, ए बराबर ले लिए 1 3 5 7 9, यही तो हम लोग का सेट था। और जब भी कभी सेट को लिखना हो उसको आप हमेशा करली ब्रैकेट के अंदर लिखिए, तो देखिए ये हो गया करली ब्रैकेट, इसके अंदर लिख दिए। स्टूडेंट आप समझ में आया। अब देखिए ये सेट बिल्डर फॉर्म और ये रोस्टर और टेब्यूलर फॉर्म आखिर होता क्या है, ठीक है। हम बोलेंगे स्टूडेंट्स कि ये आपका जो है ये आपका सेट बिल्डर फॉर्म है, ठीक है, ये आपका क्या तो ये आपका सेट बिल्डर फॉर्म है। आप लोग बोलिए कि सर ये आखिर सेट बिल्डर फॉर्म कैसे हुआ, अभी तुरंत बताएंगे स्टूडेंट, टेंशन मत लीजिए, ठीक है। और ये जो आपका ये क्या तो रोस्टर और टेब्यूलर, वही रोस्टर, रोस्टर बोलिए या फिर टेब्यूलर फॉर्म बोलिए, एक ही बात हुआ, दोनों लिख देते हैं, रोस्टर और टेब्यूलर फॉर्म। <coughs> तो देखिए स्टूडेंट आखिर ये सेट बिल्डर फॉर्म कैसे हुआ और ये रोस्टर फॉर्म कैसे हुआ, सबसे पहले इस चीज़ को समझिए। देखिए स्टूडेंट सेट बिल्डर फॉर्म इस चीज़ को हम इसलिए बोले क्योंकि ये जो सेट बना है ये सेट किसके वजह से बना, इसके वजह से बना ना। यदि ये चीज़ नहीं रहा, देखिए स्टूडेंट यदि ये चीज़ नहीं रहता तो हम लोग इस चीज़ को नहीं लिख पाते, नहीं ना लिख पाते, यानी कि ये जो हम लोग का सेट बना यहाँ से यहाँ तक पूरा वो इसके वजह से बना, इसलिए जिसके वजह से आपका सेट बना वो आपका सेट बिल्डर फॉर्म हो गया, ठीक है। अब स्टूडेंट ये आखिर रोस्टर फॉर्म क्यों बोले सर या फिर टेब्यूलर फॉर्म क्यों बोले? आप देखिए स्टूडेंट टेब्यूलर, टेब्यूलर में इसका आता है टेबल आपका जैसे सजा हुआ लिखा था ना 1 2 3 4 5, इसलिए ये भी देखिए आपका सजा हुआ लिखा हुआ है। जब भी कभी हम लोग सेट के फॉर्म में लिखते हैं तो वो सजा हुआ लिखा हुआ रहता है स्टूडेंट, इसलिए इसको टेब्यूलर मतलब टेबल फॉर्म में रहता है, इसलिए इसको टेब्यूलर फॉर्म बोलते हैं, ठीक है। और टेब्यूलर फॉर्म को हम लोग दूसरा नाम रोस्टर फॉर्म के नाम से जानते हैं। तो ये आपका सेट बिल्डर फॉर्म इसलिए हुआ क्योंकि इसी के वजह से हम लोग का ये सेट बना था। और ये टेबुलर फॉर्म क्यों हुआ, क्योंकि ये टेबल के फॉर्म में लिखा हुआ है, मतलब कि सजावा सजा हुआ रूप में लिखा हुआ है, इसलिए इसको हम लोग रोस्टर फॉर्म या फिर टेब्यूलर फॉर्म बोले। स्टूडेंट आपको समझ में आया। इसी में और एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, ठीक है।
चलिए देख सकते स्टूडेंट, हम लोग का यहाँ पे अब दूसरा बात आता है कि आखिर ये हाउ, जैसे कि हम लोग लिखे ना how to represent a set, तो अब समझ में आया कि आखिर कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। देखिए आपका कभी कभी ये सेट बिल्डर फॉर्म और ये रोस्टर फॉर्म किस अनुसार से लिखा हुआ रहेगा वो चीज़ आपको बताते हैं, ठीक है स्टूडेंट। जैसे कि मान लीजिए रिप्रेजेंटेशन, रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेट, ठीक है। देखिए स्टूडेंट ये क्या है, रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेट। यहाँ तक तो समझ में आया कि सेट बिल्डर फॉर्म क्या है, रोस्टर फॉर्म क्या है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे कि आखिर ये सेट बिल्डर फॉर्म क्वेश्चन में किस टाइप का रहेगा और ये रोस्टर फॉर्म किस टाइप का रहेगा, ठीक है। उस चीज़ को लिख के समझाते हैं। जैसे कि स्टूडेंट्स एक एग्जाम्पल हम इसी में ले लेते हैं। आपका एग्जाम्पल हो गया ए बराबर, ठीक है, कोई एक सेट है जैसे एक्स, ठीक है, और ये एक्स क्या है तो x is odd natural number less than ten, ठीक है, ये आपका हो गया, ठीक है स्टूडेंट। इस टाइप का आपका क्वेश्चन रहेगा। ये जो स्टूडेंट हमेशा आपका ये किसमें है तो सेट बिल्डर फॉर्म में, ये इसका डेफिनेशन, ये एक्स को हम लोग लिखेंगे सेट के फॉर्म में, ठीक है, और ये इसका डेफिनेशन दिया, यानी कि इसी चीज़ को आपको आपको अभी लिखना है। तो सेट बिल्डर फॉर्म में आपका हमेशा किस टाइप का रहेगा स्टूडेंट, इसी टाइप का, ए बराबर ये दे दिया रहेगा एक्स, ये एक्स क्या तो उसको आगे डिनोट कर देगा कि एक्स ये चीज़ है। इसी चीज़ को पढ़ करके स्टूडेंट आपको टेब्यूलर फॉर्म में लिखना है। ये अभी आपका किस फॉर्म में है तो सेट बिल्डर फॉर्म में है कि नहीं, सेट बिल्डर फॉर्म में है। सेट बिल्डर फॉर्म में समझ रहे हैं स्टूडेंट, क्योंकि इसी चीज़ से हम लोग का अभी सेट बनेगा, इसलिए हम लोग इसको क्या बोल दिए, सेट बिल्डर फॉर्म बोल दिए। और कैसे ये सेट बिल्डर फॉर्म हुआ समझ में तो आ ही गया स्टूडेंट। ये x का जो स्टूडेंट, इस x को हम लोग अभी लिखेंगे सेट के फॉर्म में, ठीक है, और ये आपका क्या है सेट के फॉर्म में लिखेंगे, आखिर क्या चीज़ लिखेंगे वो इसका क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ था। ये x का मतलब कि यहाँ पे डेफिनेशन दिया हुआ है, ठीक है, मतलब ये सेट बिल्डर फॉर्म का यहाँ पे डेफिनेशन आगे आपको डिनोट कर देगा। इसी चीज़ को आप टेब्यूलर फॉर्म में लिखिए। तो चलिए स्टूडेंट अब इसका हम लोग सेकेंड नंबर में टेब्यूलर फॉर्म जानते हैं आखिर कैसे होता है टेब्यूलर फॉर्म। तो देखिए स्टूडेंट इसका टेब्यूलर फॉर्म क्या हो जाएगा, तो सेट का नाम यहाँ ऑलरेडी रखा हुआ है ए, ए से इसको डिनोट किया, तो चलिए हम लोग भी यहाँ पे ए ले लेंगे, A equal to tabular form में क्या बोले थे स्टूडेंट कि हमेशा आपको ये करली ब्रैकेट के अंदर ही लिखना है, ठीक है। क्या बोला तो odd natural number less than ten, यानी कि नेचुरल मतलब ऑड नंबर बताना है जो कि दस से कम हो, तो वन हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, सेवन हो जाएगा और नाइन हो जाएगा, ठीक है। ये आपका क्या गया स्टूडेंट, ये आपका इसका कौन सा फॉर्म हो गया तो टेब्यूलर फॉर्म हो गया। ये आपका रोस्टर फॉर्म में इसी टाइप का आपका क्वेश्चन रहेगा और इस टाइप में आपको लिखना है। तो समझ में आया स्टूडेंट कि सेट कितना आसान था लिखना, मतलब कि स्टूडेंट इस टाइप का आपका क्वेश्चन रहेगा और आपको इस तरह लिख देना है। सिर्फ आपको करली ब्रैकेट के अंदर में जो सेट का नाम तो यहाँ दिया हुआ है इसको ए बराबर लिख देना है, और जो क्वेश्चन आगे बोला है इस चीज़ को आप पढ़ करके बस यहाँ अंदर लिख दीजिए और कुछ है ही नहीं। इसी में एक, एक और एग्जाम्पल लेकर के समझाते हैं, ठीक है स्टूडेंट। जैसे कि हम इसी में क्वेश्चन ले लें, एग्जाम्पल नंबर टू ले लेते हैं कि इस बार बी ले लेते हैं, ठीक है, बी बराबर, ठीक, बी बराबर एक दे दिया, फिर से हम लोग को सेट बिल्डर फॉर्म में क्या दिया, एक्स, और ये एक्स क्या तो x is letter letter of किसका, तो एप्पल का, ठीक है, of word apple, A double P L E. मतलब कि स्टूडेंट अब हम लोग को ये सेट बिल्डर फॉर्म में दिया, क्वेश्चन आपका इसी टाइप का रहेगा, ठीक है स्टूडेंट। आपको ये दे दिया क्वेश्चन और बोला ये भी किस फॉर्म में, सेट बिल्डर फॉर्म में, इसको रोस्टर फॉर्म में लाएंगे, यानी कि इस फॉर्म में लाएंगे। तो देखिए स्टूडेंट इस चीज़ को क्या बोला कि एक्स जो है, ये एक्स क्या तो लेटर है किसका, वर्ड एप्पल, यानी कि एप्पल का लेटर है। देखिए स्टूडेंट ये एग्जाम्पल हम क्यों लिए अभी आपको समझ में आएगा। हम जैसे कि स्टूडेंट यहाँ पे लिखें फिर से बी बराबर, सबसे पहले तो आपको ये चीज़ लिख देना है, ठीक। आप देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे क्या है, एप्पल लिखा हुआ ना, आप जब भी कभी यहाँ पे लिखिए apple, A double P L E, आप लोग बोलिए कि सर आप डबल पी बोले, लेकिन आप यहाँ पे सिंगल पी ही क्यों लिए। स्टूडेंट आपको हम दो चीज़ अभी इसमें बताने वाले हैं, ठीक है। आपका जो भी सेट का नाम है वो हमेशा आपको कैपिटल लेटर में लिखना है, किसमें, तो वो आपका कैपिटल लेटर में होना चाहिए। ये सेट का नाम बी था, ये कैपिटल लेटर में लिखा हुआ है। और आपका जो एलिमेंट ऑफ सेट होगा स्टूडेंट, देखिए एलिमेंट ऑफ सेट ये आपका हमेशा स्मॉल लेटर में रहेगा, ठीक है, किसमें रहेगा, स्मॉल लेटर में। तो हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं कैपिटल ऑफ, मतलब ये ये क्या तो element of set, element of set always, हमेशा, ठीक है, कभी भी आपको यहाँ पे कैपिटल लेटर में नहीं लिखना, हमेशा ये किस में होगा, तो एलिमेंट ऑफ सेट ऑलवेज, हमेशा ये आपका स्टूडेंट्स होगा स्मॉल लेटर में, ठीक है। ये बात आपको ध्यान में रखना है। मतलब कि स्टूडेंट्स जब भी कभी आप लिखिएगा सेट को, जो सेट रहेगा आपका यहाँ पे ये यदि कैपिटल में नहीं भी रहे, स्मॉल मतलब कैपिटल में रहे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। सेट बिल्डर फॉर्म में आपका ये हो सकता है कि स्मॉल में दे दे, कैपिटल में दे दे, उससे कोई फर्क नहीं है। लेकिन जब आप उसका रोस्टर फॉर्म लिखिएगा तो उस वक्त आपको हमेशा एकदम ध्यान देना है कि ये कोमा के साथ इसको सेपरेट करके लिखना है और कोई भी चीज़ को दो बार नहीं लिखना है, ठीक है। ये एलिमेंट ऑफ जो ये जो है आपका एलिमेंट, ये क्या है, सेट का एलिमेंट है ए पी एल ई। तो यहाँ पे तो सबसे पहले आपको ये हमेशा स्मॉल लेटर में लिखना है और दो बार कोई भी लेटर को आपको रिपीट नहीं करना है। जैसे कि यहाँ पे ए डबल पी एल ई था ना, आपका यहाँ पे दो बार रहेगा, ठीक है, सेट बिल्डर फॉर्म में आपका रहेगा दो बार, लेकिन आप जब इसका टेब्यूलर फॉर्म लिखिएगा तो आपका सिंगल बार लिखना है, ठीक है। मतलब कि कभी भी यहाँ पे रिपीटेड चीज़ नहीं लिखाता है, ठीक है, समझ में आ रहा है कि नहीं। एलिमेंट में आपका रिपीट नहीं होना चाहिए कीवर्ड। जैसे कि स्टूडेंट्स इसी में हम बात करते हैं अभी कंसेप्ट्स ऑफ बिलोंग्स टू, आपको और डिटेल में समझ में आएगा। अब ये कंसेप्ट्स ऑफ बिलोंग्स टू क्या है, सबसे पहले आप उसको समझिए। चलिए यहाँ पे हेडिंग कर लेते हैं इसका, students concepts of belongs to.
बिलोंग्स टू, ठीक है। अब देखिए स्टूडेंट्स ये कंसेप्ट्स ऑफ बिलोंग्स टू क्या है। जैसे कि स्टूडेंट्स वन, इसको हम लोग बिलोंग्स टू बोलते हैं, ठीक है, ए, और फिर यहीं पे आप इसको हम लोग क्या पढ़ेंगे तो वन बिलोंग्स टू ए, यानी कि ए जो सो बिलोंग कर रहा है, ये वन जो सो ए का सेट में बिलोंग कर रहा है, ठीक है स्टूडेंट। यानी कि कोई भी चीज़ आपका एक बार रहे तो वो ठीक है, लेकिन वही चीज़ यदि आपका दो बार रह जाए, two not belongs to A, इसको नॉट बिलोंग्स टू ए बोलते हैं, ठीक है स्टूडेंट। जब भी कोई लेटर आपका दो बार रिपीटेड हो तो वो क्या होगा, नहीं बिलोंग्स करेगा, मतलब वो सेट में नहीं होगा, दो बार उसको नहीं लिखना। यहाँ पे लिख देते हैं two does not belongs to A, belongs to A. Student यहाँ तक में कुछ समझ में आया? देखिए क्या बोले, अब तक मैं बस इतना ही चीज़ बताएं स्टूडेंट कि जब भी कभी आपका कोई चीज़ एक बार हो, सिंगल बार हो, तो वो चीज़ लिखाएगा, उसमें कोई फ़र्क नहीं है आपका। इसमें रोस्टर फॉर्म में, ठीक है, टेब्यूलर फॉर्म में कुछ भी रहे कोई दिक्कत नहीं, बड़ा हो छोटा हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आपको जब वो टेब्यूलर फॉर्म में लिखना तो आपको हमेशा ध्यान देना है कि कोमा के साथ सेपरेट करके और कोई भी चीज़ हो उसको एक ही बार लिखना है, ठीक है। डबल बार यहाँ पे जैसे डबल पी लिखा था, हम लोग सिंगल पी लिखें, इट्स नॉट रिपीटेड। कहाँ पे एक बार चलिए इसको भी लिख देते हैं यहाँ पे, ठीक है, ताकि आप लोग को बाद में परेशानी नहीं हो। देखिए स्टूडेंट्स, लेटर नॉट रिपीटेड किसमें, तो इन टेब्यूलर फॉर्म, ठीक है, इन टेब्यूलर फॉर्म। तो आप कुछ चीज समझ में आया स्टूडेंट, यानी कि आपका इन टेब्यूलर फॉर्म लेटर आपका कभी भी रिपीट नहीं होगा टेब्यूलर फॉर्म में, ठीक है। आपका यहाँ पे इसमें रह सकता है, रह सकता है कि रहेगा, ठीक है। आपका ये तो क्वेश्चन ना है, क्वेश्चन आपका रहेगा, यानी कि जब सेट बिल्डर फॉर्म में हो तो यहाँ पे आपका ये रहेगा, लेकिन जब भी आप इसको लिखिएगा किसमें, तो मतलब जब आप इसका सेट बिल्डर फॉर्म से जब आप इसको इस फॉर्म में ले आइएगा रोस्टर फॉर्म में, तब आपका यहाँ पे ये क्या होगा, तो वो रिपीटेड नहीं होगा। कोई भी चीज़ को आपको सिंगल बार लिखना है, हमेशा जो एलिमेंट्स ऑफ लेटर है, मतलब एलिमेंट्स ऑफ सेट है, वो आपका हमेशा स्मॉल लेटर में लिखा हुआ होना चाहिए, ठीक है। चलिए यहाँ पे इसको भी एक बार हम डिनोट करते हैं स्टूडेंट, ताकि आपको कभी भी कोई चीज़ में समझने में दिक्कत ना हो, ठीक है। Elements of sets, elements of set किसमें होगा, तो ये जो है हमेशा आपका स्मॉल लेटर में होगा, elements of set small letter. तो स्टूडेंट यहाँ तक मैं समझ में आया कि नहीं? चलिए आप पहले सबसे पहले इसका स्क्रीनशॉट लीजिए स्टूडेंट्स, फिर आगे देखते हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स अब हम लोग देखते हैं मैथमेटिकल सेट्स आखिर क्या होता है। देखिए मैथमेटिकल सेट्स, मैथमेटिकल सेट्स, देखिए स्टूडेंट्स ये मैथमेटिकल सेट्स, जैसे कि इसमें कुछ बेसिक चीज़ बताएंगे, ठीक है। आप लोग को तो ये पता है स्टूडेंट्स क्या होता है रियल नंबर, और रियल नंबर दो तरह का होता है, ये बात जानते हैं कि नहीं? नहीं जानते होंगे तो चलिए अभी देख लीजिए, ठीक है। ये जो रियल नंबर है तो रियल नंबर हम लोग दो तरीके से जानते हैं, एक होता है डेसिमल और एक होता है विदाउट डेसिमल नंबर, ठीक है। एक क्या होता है तो डेसिमल में होता है और इसी में क्या आता है तो विदाउट डेसिमल होता है, ठीक है, विदाउट डेसिमल। अब देखिए स्टूडेंट्स ये विदाउट डेसिमल में क्या क्या आएगा, तो आपका विदाउट डेसिमल में माइनस थ्री हो गया, माइनस टू हो गया, माइनस वन, जीरो, फिर वन टू थ्री, यही सब ना, डॉट डॉट डॉट, इधर भी ये डॉट डॉट डॉट। इसको स्टूडेंट वन से लेकर के इधर जितना भी है सबको हम लोग क्या बोलेंगे तो एक पॉजिटिव इंटीजर बोलेंगे। क्या पॉजिटिव इंटीजर है? चलिए पॉजिटिव इंटीजर है ना। इसी में स्टूडेंट्स ये वन टू थ्री को आप काउंटिंग नंबर भी बोलते हैं, यानी कि हम लोग इसको काउंटिंग नंबर भी बोल सकते हैं, काउंटिंग नंबर। और स्टूडेंट इसी को हम लोग वन से लेकर के जितना भी होता है इन्फिनिटिव तक को हम लोग क्या बोलते हैं तो नेचुरल नंबर भी बोलते हैं, यानी कि हम लोग इसको नेचुरल नंबर भी बोल सकते हैं, नेचुरल नंबर। अब आगे देखिए स्टूडेंट्स ये जो आपका इधर माइनस में है ये आपका सब क्या है तो निगेटिव इंटीजर है, ये आपका नेगेटिव इंटीजर। और आप लोगों को पता होना चाहिए स्टूडेंट कि इंटीजर को हम लोग किससे डिनोट करते हैं तो जेड से डिनोट करते हैं, ठीक है। अब देखिए स्टूडेंट ये डेसिमल भी दो तरह का होता है, ठीक है। आप लोग जैसे बचपने में पढ़े होंगे शांत और अशांत, पढ़े कि नहीं? तो देखिए डेसिमल जैसे मान लीजिए कोई नंबर को आप डिवाइड किए तो जीरो पॉइंट टू फाइव बार में कट गया, जीरो पॉइंट थ्री फाइव, और यही नंबर कभी कभी आपका ये क्या हो गया आपका शांत वैल्यू, ठीक है। कभी कभी आपका क्या आता है one point two one two three four, फिर टू वन फोर थ्री, इस टाइप का मतलब आपका आते रहता है, ठीक है। ये क्या तो रिपीटेड फंक्शन, ये बार बार क्या तो रिपीट होता है, जिसको अशांत बोलते हैं और इसको शांत वैल्यू बोलते हैं, बोलते हैं ना। देखिए ना आप zero point three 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 इस तरह का आते रहता है, ये आपका शांत वैल्यू हो गया। तो स्टूडेंट ये चीज़ कुछ था इसमें, ठीक है। अब देखिए स्टूडेंट्स इसी में हम लोग का जैसे कि आएगा sets of natural number, first point हम लोग का क्या तो sets of natural number, natural number. और ये नेचुरल नंबर को क्या चीज़ से डिनोट करते हैं स्टूडेंट तो एन से डिनोट करते हैं। तो इसका सेट क्या हो जाएगा एन बराबर, और ये करली ब्रैकेट जो भी होगा वन टू थ्री ये लिख देना है। इसी में स्टूडेंट्स आपका आता है sets of whole number, sets of whole number. आपका ये होल नंबर क्या आ गया बताइए, जिसको कि हम लोग डब्लू से डिनोट करते हैं। तो वही नेचुरल नंबर में आप जीरो को शामिल कर दीजिएगा तो आपका होल नंबर बन जाएगा, इनकी जीरो वन टू थ्री फोर ये सब। इसी में स्टूडेंट्स आपका आता है सेट्स ऑफ रियल नंबर, ठीक है, सेट्स ऑफ रियल नंबर। और हम लोग रियल नंबर को क्या चीज़ से डिनोट करते हैं, सो आर से डिनोट करते हैं। तो इसका सेट्स क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, आर बराबर हो जाएगा और करली ब्रैकेट के अंदर होगा ना। फिर स्टूडेंट्स इसी में और भी हम लोग का कुछ भी आ जाए सेट्स ऑफ इंटीजर, तो बताइए तो सेट्स ऑफ इंटीजर, तो सेट्स ऑफ इंटीजर हम लोग का क्या हो जाएगा, जिसको कि हम लोग जेड से डिनोट करते हैं, इंटीजर जेड से डिनोट करते हैं, होगा कि नहीं। तो जेड बराबर ये करली ब्रैकेट के अंदर और जो जो आपका इंटीजर है उस इंटीजर को इसमें लिख देंगे, होगा कि नहीं। फिर स्टूडेंट्स इसी में और भी कुछ हम लोग का बात आएगा सेट्स ऑफ इंटीजर है तो लिख देंगे। आप लोग को एक नंबर पता होना चाहिए स्टूडेंट्स, रेशनल नंबर जिसको हम लोग बोलते हैं, सेट्स ऑफ रेशनल नंबर, ठीक है, sets of rational number, rational number, ठीक है। और ये रेशनल नंबर को आप लोग को पता होना चाहिए स्टूडेंट, हम लोग इसको क्यू से डिनोट करते हैं। क्या चीज़ से डिनोट करते हैं, तो क्यू से करते हैं कि नहीं। तो रेशनल नंबर क्या हो जाएगा, क्यू बराबर और ये करली ब्रैकेट के अंदर जो भी रेशनल नंबर है इसमें इसको लिख देंगे। अब स्टूडेंट रेशनल नंबर आप लोग को समझ में आता है कि नहीं, क्या है। देखिए रेशनल नंबर वो नंबर होता है जो पी बाई क्यू के फॉर्म में हो। किसके फॉर्म में हो, पी बाई क्यू के फॉर्म में, और Q equal to not zero, ठीक है, ये Q equal to not zero, ठीक है। ये बात पता है कि नहीं, Q हम लोग का जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। रेशनल नंबर वो नंबर होता है जो p बाई क्यू के रूप में हो और q बराबर नॉट जीरो हो। तो p और q आखिर होगा क्या, p और q हम लोग का इंटीजर होगा, ठीक है, इंटीजर हम लोग का ये जो p और q है वो क्या होगा स्टूडेंट, तो एक इंटीजर होगा। स्टूडेंट यहाँ तक समझ में आया कि नहीं। ये हम लोग का कुछ मैथमेटिकल सेट्स था, आपका जो भी रेशनल नंबर होगा इसमें लिख देना, मतलब ये कुछ ट्रिक था आप लोग को बता दिए, ठीक है। अब स्टूडेंट हम लोग एक्सरसाइज पे आते हैं, जितना भी सेट्स का कंसेप्ट था वो पूरा आप लोग को क्लियर करा दिए, ठीक है। इसी में एक्सरसाइज वन ए को देखिए, हम वन ए को हिंट करते हैं स्टूडेंट सभी क्वेश्चन देख देख करके, और इसी तरह का आगे आप लोग को पूरा चैप्टर को सॉल्व करके लाना है। जो भी इसमें डाउट होगा उसको फिर हम नेक्स्ट डे देख लेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स इसमें ये एक्सरसाइज वन ए में आखिर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, थोड़ा सा आप लोग स्टूडेंट जब भी मेरा वीडियो देखिएगा तो ज़रूर आप लोग एग्जाम मतलब कॉपी पेन लेकर के बैठिए, rs aggarwal का बुक निकाल करके बैठिएगा, तब वीडियो देखिएगा। ये नहीं कि कहीं भी फील्ड वील्ड में खेल भी रहे हैं, क्रिकेट का मैच भी देख रहे हैं और इधर मेरा भी वीडियो, वैसा नहीं करना, ठीक है। रूम में बैठ करके कॉपी कलम निकाल करके बुक को निकालिए और जो जो चीज़ बताएं एक एक चीज़ को नोट कीजिए। फिर डाउट होगा डिस्क्रिप्शन में नंबर, व्हाट्सएप का लिंक सारा चीज़ मिलेगा, आप वहाँ से ज्वाइन होकर के हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट। देखिए ये एक्सरसाइज वन ए है, ठीक है स्टूडेंट। हम अभी हम इसको हिंट कर देते हैं। देखिए किस टाइप का क्वेश्चन रहता है, क्या बोला, which of the following collections are sets. इसमें कौन कौन सा ऐसा कलेक्शन है जो कि सेट्स है। जैसे कि स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर वन दिया है, the collection of all students of your class. देखिए आपका जो स्कूल में मतलब आपका जो क्लासरूम में कितना सारा स्टूडेंट्स है, मान लीजिए पचास स्टूडेंट्स है, हम काउंट किए पचास हुआ, कोई और काउंट करेगा तो वो पैंतालीस थोड़ी हो जाएगा, वो भी पचास ही होगा। मतलब कि स्टूडेंट्स कोई भी पर्सन से आप काउंटिंग करवा लीजिए वो फिफ्टी का फिफ्टी ही रहेगा, रहेगा कि नहीं आपका क्लासरूम में जो भी स्टूडेंट है। तो ये क्या होगा, सेट्स में होगा, क्योंकि सबके अनुसार वो आपका सेट्स मतलब पर्सन टू पर्सन चेंज नहीं होगा। फिफ्टी स्टूडेंट्स है तो फिफ्टी ही कहलाएगा, ठीक है। इसी में स्टूडेंट्स आपका सेकेंड नंबर क्वेश्चन है, the collection of all short boys of your class. देखिए आपके क्लासरूम में जितना भी बॉय है, शॉर्ट बॉय जिसको बताइए। अब बताइए स्टूडेंट जो मेरे हाइट का है, ठीक है, अब मान लीजिए जो मेरा इतना आएगा वो मेरे लिए शॉर्ट हो गया। अब आप, अब जो मेरे जो हम इतना है, मेरे को इतना आ गया, इसका जो होगा यहाँ तक जो लड़का आया, मान लीजिए यहाँ पे श्याम आ गया, श्याम का आधा यहाँ पे आ गया राम, ठीक है, तो अब वो राम से छोटा हो गया, तो राम क्या बोलेगा कि वो हमसे छोटा हो गया, वो इससे छोटा। हम लोग मतलब ये चीज़ नहीं फाइंड कर सकते हैं, ठीक है, ये पर्सन टू पर्सन चेंज हो जाएगा, उसके अनुसार कोई और छोटा हो जाएगा, हो सकता है हमसे कोई लंबा होगा तो वो हम उनसे छोटा हो जाएंगे, होंगे कि नहीं। तो ये हम लोग का क्या हो रहा है, सेट को फॉलो नहीं कर रहा है, ठीक। इस तरह आगे स्टूडेंट्स आप लोग बनाइएगा, आप लोग से सारा क्वेश्चन बनेगा वन ए का, ठीक है। स्टूडेंट जहाँ तक क्वेश्चन बने जरूर बनाइएगा, उसके बाद फिर हम आप लोग को डाउट बता देंगे। तो स्टूडेंट्स आज का वीडियो आप लोग को कैसा लगा, ये वीडियो यदि अच्छा लगा और रेगुलर आपको इसी तरह वीडियो चाहिए, पूरा फुल सिलेबस यदि कंप्लीट कराना है स्टूडेंट्स, फ्री ऑफ कॉस्ट, एक फ्री ऑफ कॉस्ट, एक रुपया पैसा आपको कहीं भी नहीं देना है, ठीक है। बस आपको वीडियो को लाइक करना है, चैनल में नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना नहीं भूलिएगा स्टूडेंट, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं, फिर हम लोग नेक्स्ट डे मिलेंगे, इसका आगे डाउट देखेंगे, जो भी होगा वो क्वेश्चन को और भी आगे सॉल्व करेंगे, ठीक है स्टूडेंट। तो आज के लिए thank you, bye bye, best of luck.